श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज 29 अप्रैल साथ ही तिथि शनिवार, दिन शनिवार पड़ रहा है। ऐसे में दर्शकों, शनिवार का दिन भगवान शनिदेव को समर्पित होता है। आज हम आप लोगों को शनिवार का एक ऐसा ही दिव्य और अचूक उपाय बताने वाले हैं। परंतु अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को समय समय पर और सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो दोस्तों, शनिवार के दिन चुपचाप एक काम कर लेना, जीवन के तमाम कष्ट, तमाम दुर्बल स्थितियां हो जाएंगी समाप्त। दोस्तों, शनिवार का जो दिन होता है वह भगवान शनिदेव को समर्पित होता है और शनिवार के दिन कहा जाता है कि भगवान शनिदेव की पूजा आराधना करने से और काफ़ी विशेष उपाय करने से, काफ़ी विशेष कार्य करने से उनके आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। ऐसे में दोस्तों, आज हम आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से एक छोटा सा दिव्य और अचूक उपाय बताने जा रहे हैं, जिसे करने से आपके जीवन की तमाम कष्ट दूर हो जाएंगे, तमाम दुर्बल स्थितियां दूर हो जाएंगी और आपके जीवन में जो जो कष्ट आ रहे हैं सभी समाप्त हो जाएंगे और आपकी जो भी मनोकामना होगी वह मनोकामना आपकी पूर्ण होगी। आपके जो कार्य बनते हैं वह बिगड़ जाते हैं तो वे सभी कार्य बनने लगेंगे एवं समस्त कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। तो दोस्तों, इस उपाय को आप लोगों को शनिवार के दिन करना है और चाहे तो आप शनिवार के दिन किसी भी समय कर सकते हैं और इससे वास्तव में काफ़ी लाभ प्राप्त होता है। तो दर्शकों, सबसे पहले तो शनिवार के दिन कहा जाता है कि सरसों के तेल का काफ़ी विशेष महत्व होता है। तो इस ऐसे में यह भी माना जाता है कि शनिवार के दिन सरसों के तेल का दान करना काफ़ी विशेष माना जाता है। कहा जाता है कि शनिवार के दिन सरसों के तेल के दान करने से व्यक्ति का दुर्भाग्य दूर होता है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है, तमाम कष्ट दूर होते हैं, जीवन में आने वाली बाधाएं दूर होती हैं। और साथ ही दोस्तों, शनिवार के दिन काले वस्त्र दान करने से, काले कुत्ते को रोटी खिलाने से भी सौभाग्य की प्राप्ति होती है। बनते कार्य जो बिगड़ जाते हैं वह वास्तव में बनने लगते हैं और शनिवार के दिन काले कुत्ते का भी विशेष महत्व माना जाता है। ऐसे में दर्शकों, ये भी कहा जाता है कि शनिवार के दिन ऐसा ही लोगों की मदद करने से आपको अपने जीवन के तमाम हर जगह पर आप लोगों को सफलता प्राप्त होती है, तमाम आपके कार्य जो हैं बनते ही चले जाते हैं। ऐसे में दोस्तों, कहा जाता है कि शनिवार के दिन पीपल के नीचे दीपक जलाने से और भगवान शनिदेव का नाम आदि लेने से, उनका मंत्र जप आदि करने से कहा जाता है कि हमें धन दौलत प्राप्ति होती है। साथ ही धन के मामले में जो आ रही बाधाएं होती हैं वे भी समाप्त हो जाती हैं। तो ऐसे में दर्शकों, शनिवार के दिन आप लोग इन कार्यों को कर कर वास्तव में भगवान शनिदेव का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, अपने जीवन की तमाम दुर्बल स्थितियों को दूर कर सकते हैं, तमाम कष्टों को दूर कर सकते हैं। तो आप सभी से उम्मीद करते हैं कि आप सभी इन कार्यों को जरूर कीजिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।